नमस्का दोस्तों तो दोस्तों जेविटी बर्सिस बीएड केस में जो है आपके लिए आज हमें एक नई अपडेट आपके लिए लेके आए हैं आप सही को पाता है कि अभी जो आपका केस है जे आपका सुप्रीम कोट में चला हुआ है लेकिन हिमाच्चल प्रदेश में जो अभी हाली में जो टैट के लिए जेविटी टैट के लिए आवेदन मांगे थे उसमें बीएड को कर दिया गया था तो जिसके पास जो जेविटी परशिक्षू है वो हाई कोट में चले गए थे तो दोस्तों आज जो है उस केस की सुनवाई है तो आप यह देख सकते हैं मो प्रशिक्षू हमाचल हाई कोट ने लगाई रोक जेविटी टैट में एंट्री की सोच रहे प्रशिक्षू को हाई को ने बड़ा जटका दिया है गुरुबार को मामले की सुनवाई करते हुए उच्चे नेनले ने बी एड उमीदवारों को जेविटी टैट देने पर रोक लगा दी है हाई कोट में पैर भी करते समय यह दलील रखी गई थी कि जब जेविटी बना बी एड केस सुप्रीम कोट में चल रहा है उस अधिसूचना को राजस्तन हाई कोट दवारा रदक कर दिया था साथ ही सुप्रीम कोट में भी उस अधिसूचना पर केई प्रेशन चेन खड़े किये गए हैं इसलिए अमीद्वारों को हाली में जेविटी टैट देने से रोका जाए इन्हीं बातों को मध्या रखते हुए कोट ने जेविटी का पक्ष लेते हुए यह निर्रे सुनाया तो दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं कि जो जेविटी परशिक्षू थे उनके दवारा यह दलील दे गई है कि जो जब हाई कोट रजस्तान जानकी जोद्पूर के दवारा जब अधिस सूचना को रद कर दी गया है तो किस अधार पर जो है हिमाचल में जेविटी में बीट को एंटर दी जा एंटरी दी जा रही है तो अभी जो है आपके लिए अपडेट यहीं है कि जो अभी हाली में जो अभेदन मागे थे जेविटी टैट के लिए वो अभी जो है उसमें बीट को टैट दिने से जो है रोकर लगा दी है तो दोस्तों आपके लिए आज की अपडेट इतनी ही जैसे ही हमारे पास कोई और इसके रिगार्डिंग इंफरमेशन आएगी तो आप आपको इस चैनल पे अपडेट जुरूरत दे दी जाएगी अगर आप भी जेविटी बर्सिस ब्याट केस के बार में अपडेट चाहते हैं तो आपके लिए वीडियो मैं तब ही लाओंगा अगर आप जो है नीटे कमेंट करेंगे देने वर फेंड्स